Hello dear students, welcome to crack exam So, जैसा कि मैंने पहली वीडियो में कहा था कि मैं dice के related problems लाऊँगा तो आज मैंने short tricks लाई ये multiple dice की problems को solve करने के लिए चलिए start करते हैं तो सबसे पहले हम start करेंगे with two dice problems मनलब ऐसी problem है जिसमें आप two dice एक साथ ठेंकेंगे तो उसमें आपको जो probability आएगी अलगल numbers की तो उसके related ये आप shorter के Students अगर आप ये shorter सीख जाते हैं तो I can assure you that you can go through any such question of probability related to dice within few seconds आप बहुत जल्दी कर लेंगे इसको नहीं तो अगर आप इसको normal message से करेंगे तो आपको बहुत time लगे इसमें I can say that आपको approximately आपको चार या तीन में लगेंगी आपको dice के इस तरह के question solve करने में तो देखिए इसमें करना क्या है मतलब जब आप दो dice फेंकेंगे एक साथ तो आपका जो minimum sum आ सकता है वो 2 आ सकता है और यहां पर हमारा n equal to 2 है क्योंग हम 2 dice फेंक रहें तो हमारा जो total outcome आएगा 36 इसी तरह अगर आप 3 dice फेंगे तो उसका आएगा 6 cube जो हम आगे करेंगे तो अब इसमें आपको दो identities की याद रखने है यह notation होती है हमारी probability के लिए कि जब भी आपको question में and दिया होगा तो उसकत आपको समझ लेना है कि यहां पर हमें multiply करने को कह रहा है और अगर आपको question में r दिया होगा जिसा आप probability of finding 3 or 4 या probability of getting some 6 or 5 तो आपको याद रखना है वहां पर आपको plus करना है वहां पर आपको multiply करना है यह चीज़ आप समझ अब हम लोग समझते हैं इस triangle को तो जो हमारे लिए बहुत important है कि अगर आपने यह समझ लिए तो आप बिल्कुल दोड़ाइस की कोई भी question कर लेंगे देखिए हमारे जो minimum सम आता था था 2 और maximum sum हमारा था 12 अब देखिए हमने क्या करना है हमने क्या करना है हमने एक triangle बनाना ह तक 2 हमने triangle के एक edge पर रखना है 7 हमने triangle के top पर रखना है और 12 हमने triangle के इदर extreme दूसरे corner पर रखना है जिस थे आपने यहां पर बनाया है तो जिए बाहर वाले number होंगे इनको हम कहेंगे sum और अंदर हमने क्या करना है अंदर हमने 2 की जगा और 12 की जगा 11 रखना है क्यूंकि 2 तो जो है एक ही बार आएगा और 12 भी एक ही बार आएगा तो अंदर हमने क्या करना है वन से लेकर 6 तक पहले लेकर जाना है नंबर को उपर फिर वापस उल्टी तरफ में आना है और अंदर जो है वह है प्रावबल्टी इसना हमने यहां लिखा भी है कि आउटर में सम आएगा और अंदर में प्रावबल्टी आएगी तो बस आपको यह याद रखनाना है कि 2 से लेकर 12 तक 2 एक एंड पे 12 दूसरे एंड पे और 7 टॉप पे और अंदर वाले जो नंबर हैं 1 से 6 तक और 6 से फिर 1 तक ठीक है यह इसको इंपॉर्टन है बहुत समझना है इसको तो अब हम चलते हैं कोश्चिन के लगा अब पहला जो हमारा कोश्चिन है वह है प्रावबल्टी आप ग हम ते त्रेंगे से करणी करेंगे तो सब्सक्राइब आपको आपको ट्रेंगल में आरा है ऊपर हमारा एक के अंदर अब आंदर तो हम जलते हैं तॉमराは इसमें दो नोटेशिन याद रखनें कि and equal to multiply and or equal to plus तो question हमसे कह रहा है कि हमें probability find करनी है कि sum या तो 6 आई या 7 है तो हमें जाना है triangle में देखना है कि 6 आने की probability क्या है और 7 आने क्या है और हमारे पता है कि बीश में और है तो इसलिए plus आएगा तो हम जाकर triangle के अंदर देखेंगे हम triangle में देख सकते हैं कि 6 के corresponding जो अंदर number आ रहा है 5 आ रहा है और 7 के corresponding 6 आ रहा है तो हमारे जो favorable outcome है 7 का 6 है और 6 का 5 है तो इस तरह से जो हमारी probability आ जाएगी वो आएगी हमारी पास probability आएगी 5 by 36 plus 6 by 36 total probability आएगी 11 by 36 इसी तरह probability हमारी that sum is at least 10 मतलब हमारा जो sum है वो 10 आए at least 10 तो उसके लिए हमें क्या करना है हमें triangle में वो सारे number देखने हैं जिनका sum या तो 10 आए या 10 से ज्यादा आए at least कम से कम 10 आए और जिदर से जतना अमर्दी आए हम देखने कि हमारा कितना आ रहा है तो हम चेक करेंगे triangle में जाके triangle में हम देख सकते हैं कि जो number हमारे है 10 11 और 12 यह इसे तीन नंबर है जिनका sum 10 या 10 से ज़़ा आ रहा है तो इनके corresponding probability हमारी वह है 3 2 और 1 तो इसलिए हमारे जो probability आएगी 3 प्लस 2 प्लस 1 हमारी 10 11 12 तीनु की यह तो 10 ना यह 11 ना यह 12 यह और तो इसलिए हमारे का 3 प्लस 2 प्लस 1 यह का हमारे favorable और total हमारे जो है number 36 से इसलिए हमारे जो probability total आएगी वह आएगी 6 by 36 so hope guys you have liked this video तो अगर आपको पसांद आई हो तो आप इसको चैनल को subscribe कीजिए, like कीजिए, share कीजिए and इसके बाद में लाऊंगा three dice की problem वह बहुत tough level competition problem होती है एक्सर वह banking के exam इसलिए RBA के exam होता है या फिर जो JNK bank के भी exam में जो होती है उनमें भी जो higher level के tough exam होता है या cat का exam होता है उनमें काफी काम आती है तो आप वो वीडियो भी ज़रूर देखीगा आप काफी help मिलेगी, thank you